नमस्कार, News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंशिका पाठक। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। MP Congress में टिकट को लेकर पेच फंस रहा है।
दरअसल बचे हुए टिकट्स को लेकर कलह जारी है और तीन टिकट्स को लेकर खास तौर पर आला कमान ने हाथ खींच लिए हैं। अब मध्य प्रदेश के नेताओं पर टिकट का फैसला छोड़ दिया गया है।
प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari, नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार और बाकी नेताओं के बीच टिकट को लेकर सहमति नहीं बन पा रही है, जिसके चलते सीटों पर अभी भी प्रत्याशी होल्ड पर हैं। मुरैना, ग्वालियर, खंडवा सीट पर नाम अभी घोषित नहीं हुए हैं और ऐसे में पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है। एक सीट पर दो से तीन नामों को लेकर अभी भी कंफ्यूजन है।
मुरैना से पंकज उपाध्याय, सत्यपाल सिंह सिकरवार और रमेश गर्ग के बीच पेंच फंसा हुआ है। ग्वालियर सीट की बात करें तो प्रवीण पाठक और रामसेवक बाबूजी यहां पर दावेदारी कर रहे हैं। अब दावेदारी और हकदारी में कितना फर्क है ये तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं, लेकिन पार्टियां दावेदार और हकदार किसे मानती है किसे नकारती है ये देखने का विषय होगा। और खंडवा में अरुण यादव चुनाव ही नहीं लड़ना चाहते। अब सुनीता सकरगाय पर चर्चा चल रही है।
तो अभी भी तीन सीटों को लेकर मामला फंसता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस में बात नहीं बन पाई है। खंडवा, मुरैना और ग्वालियर, इन तीनों ही हाई प्रोफाइल सीट पर कांग्रेस ने प्रत्याशी नहीं उतारे हैं। एक सीट पर दो से तीन नाम आ रहे हैं और अभी भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है।
और बात करेंगे शैलेंद्र, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ गए हमारे साथ। शैलेंद्र, अब तो दूसरे चरण के नामांकन की प्रक्रिया भी खत्म हो गई है, अभी तक कैंडिडेट चयन में ही पार्टी उलझी हुई है, क्या कोई राह निकलती नजर आ रही है, कोई इनपुट्स मिल पा रहे हो?
देखिए, बिल्कुल कांग्रेस में कई दौर की स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई, उसके बाद सीईसी की बैठकें भी हुई, जिसके बाद जो तीन नाम है उनका अब तक ऐलान नहीं हो पाया। इसके पीछे बताया जा रहा है कि स्थानीय नेताओं के बीच आपस में सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा और यही कारण है कि अब केंद्रीय आलाकमान ने जो टिकट के वितरण का जो फैसला है वो मध्य प्रदेश के नेताओं पर सौंप दिया और कहा है कि आप लोग ही तय कर लीजिए कि आखिर किसको मैदान में उतारना है। देखिए, मुरैना जो है वो बेहद हाई प्रोफाइल सीट है, केंद्रीय मंत्री रहे नरेंद्र सिंह तोमर वहां से चुनाव लड़ते रहे और बीजेपी अपना कैंडिडेट लगभग एक महीने पहले घोषित कर चुकी है। दो नाम जो है जो बड़ी प्रमुखता के साथ लिए जा रहे हैं, एक तो पंकज उपाध्याय जो वर्तमान में विधायक हैं, उनकी तरह उनकी jitu patwari ये चाहते हैं कि उनको टिकट मिले, लेकिन अगर दूसरी तरफ उमंग सिंघार की बात करें तो वो चाहते हैं कि पूर्व विधायक सतपाल सिंह सिकरवार नीटू को मैदान में उतारा जाए। बल्कि कुछ नेता ये भी चाहते हैं कि वैश्य समाज श्रेष्ठ टिकट दिया जाए और रमेश गर्ग को यहाँ से मैदान में उतारा जाए। तो लेकिन तीनों के नाम को लेकर लगातार अभी पेच फंसा हुआ है। अगर ग्वालियर की बात करते हैं तो भारत सिंह कुशवाहा को बीजेपी ने यहाँ से अपना प्रत्याशी बनाया और अगर उनके खिलाफ अगर मोर्चा खोलने की बात करें तो कांग्रेस के जो एक धड़ा ये चाहता है कि पूर्व विधायक प्रवीण पाठक पर को मौका दिया जाए, बल्कि दूसरा धड़ा ये चाहता है कि पूर्व सांसद रामसेवक बाबूजी को मैदान में उतारा जाए। अगर बात खंडवा की करें तो देखिए जिस तरीके से अरुण यादव जो है वो गुना से चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन किन्हीं कारणों से उनको गुना से टिकट नहीं दिया गया और अब पार्टी के नेता चाहते हैं कि वह खंडवा से चुनाव लड़े, लेकिन वो साफ ही मना कर चुके हैं कि वह खंडवा से चुनाव नहीं लड़ेंगे और ऐसे में अब नए चेहरे को लेकर वहां पर तलाश शुरू हो गई है। इस सब के बीच देखिए कहीं ना कहीं अंदर खाने ये खबर जरूर आ रही है कि आप जो कांग्रेस के नेता हैं वो आपस में सामंजस्य नहीं बैठा पा रहे और उसी का परिणाम है कि तीन सीटों पर अब तक नामों का ऐलान नहीं हो पाया है। उसको लेकर बीजेपी लगातार तंज कस रही, कह रही कि गुटबाजी का ही नतीजा है कि अब तक ये नाम, नामों का ऐलान नहीं हुआ है। अगर बात कांग्रेस की करें तो कांग्रेस की तरफ से सफाई दी जा रही है कि जिन, जिन इलाकों में अब तक टिकट घोषित नहीं हुए हैं, उसमें मुरैना और ग्वालियर जो है वो तीसरे चरण में वहां पर मतदान होना है, बल्कि खंडवा में चौथे चरण में मतदान होना है। ऐसे में समय बीतने के पहले जो है वो नामों का ऐलान कर लिया जाएगा। लेकिन देखिए सबसे बड़ी बात है कि जो प्रत्याशी घोषित किए जाएंगे उनके पास बेहद कम समय बचेगा, क्योंकि देखिए बीजेपी जो है वो अपने सभी कैंडिडेट घोषित कर चुकी है और उनके कैंडिडेट लगातार मतदाताओं के बीच में जा भी रहे हो। जब तक देखिए प्रत्याशी घोषित नहीं होता है तब तक कार्यकर्ता भी प्रचार मैदान में नहीं उतरते हैं।
जी,
तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो पिछड़ में।
और कार्यकर्ताओं को एक लक्ष्य आवश्यक होता है, एक चेहरा आवश्यक होता है शैलेंद्र, ग्राउंड जीरो पर जाने के लिए ऐसा कोई चेहरा होना चाहिए जिसके बारे में वो बात करें, दावा करें, लोगों को बताएं कि आप किसके लिए वोट करने वाले हैं। पार्टी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने की बातें तो हमेशा होती ही रहती हैं, लेकिन एक कैंडिडेट की आवश्यकता।